हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं डॉक्टर शेख सद्दाम आज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने आया हूँ। दोस्तों, मैं देख रहा हूँ कि हर दिन कई लोगों का फ़ोन आता है कि सर मुझे एक प्रॉब्लम है और उस प्रॉब्लम का नाम है azoospermia, मतलब zero sperm count, zero, direct zero, ठीक है, not low sperm count, कम नहीं है, डायरेक्ट ज़ीरो है, एक भी शुक्राणु उनके सीमन में मिलता नहीं है। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम क्यों होता है, इस प्रॉब्लम का परमानेंट सॉल्यूशन क्या है और हमको क्या करना पड़ेगा तब जाकर इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा, वो हम आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताने वाले। इसलिए वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा आखिर तक देखें ताकि आपके अंदर आपको सारी चीज़ों का नॉलेज मिल जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम देखेंगे azoospermia, low sperm count, oligospermia, few sperm count, ठीक है। तो ये क्या होता है? Low sperm count, शुक्राणु कम होना या शुक्राणु मर जाना या शुक्राणु नील आना, ये क्या है और ये क्यों होता है, ये हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम है अक्सर ये तौर पर एक 20 साल से 30 साल के उम्र के लड़कों में ज़्यादातर पाई जा रही है। दोस्तों, इसका क्या कारण है, क्यों शुक्राणु कम होते हैं, क्या कारण है जिसके कारण शुक्राणु कम होते हैं, क्या करने से शुक्राणु कम होते हैं और क्या नहीं करने से शुक्राणु बढ़ते हैं, वो पूरी नॉलेज आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। इसलिए आप वीडियो को ध्यान से देखिए। सबसे पहले Low Sperm Count या zero sperm count, azoospermia, ये क्यों होता है? इसका मेन कारण, इंपॉर्टेंट कारण ये है कि दोस्तों, ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा खड़े रहते हैं, खड़े रहकर काम करते हैं, कंटिन्यू स्टैंडिंग रहना पड़ता है, जैसे कि कोई शॉप में काम करने वाले, जैसे कि कोई मिलिट्री में काम करने वाले, जैसे कि कोई सेल्समैन, जैसे कि कोई watchman, barber, military man, policeman, जो लोग खड़े रहते हैं अक्सर ये तौर पर, या ऐसे लोग जो ज़्यादा बाइक चलाते हैं, ज़्यादा बैठकर काम करते हैं, ऐसे लोगों में ये प्रॉब्लम होती है। वो क्यों होती है वो सुनिए। क्योंकि ऐसे लोगों में दो बीमारियां ज़्यादातर पाई जाती हैं। एक तो होता है वेरिकोसील, दूसरा होता है हाइड्रोसील। वेरिकोसील का मतलब अंडकोश की नसों में खून जम जाना, साफ लैंग्वेज में, ठीक है। और हाइड्रोसील अंडकोश में पानी जम जाना, इसको कहते हैं। ये, ये टर्म्स और कंडीशन शुरुआत में शुरू होती है बॉडी में, और इसमें से सबसे ज़्यादा वेरिकोसील जो है तो अटैक करता है स्पर्म पे। क्यों? तो ऑटोमेटिक अंडकोश में खून जमा होना शुरू हो जाता है नसों में, और जिसके कारण अंडकोश गर्म हो जाते हैं, हीट होती है वहाँ पे रुक, ब्लड रुकने की वजह से, और ऑटोमेटिक sperm count नीचे जाना शुरू होता है और एक लेवल आती है कि ज़ीरो हो जाता है, ठीक है। अब बहुत सारे लोगों में डॉर्मेंट वेरिकोसील होता है या एक्टिव। डॉर्मेंट मतलब कुछ भी तकलीफ नहीं है, सिर्फ sperm count नीचे जा रहा है। और एक होता है एक्टिव, मतलब अंडकोश की नसें फूल चुकी है, अंडकोश में दर्द होता है, अंडकोश में बेचैनी है, तो ये एक है एक्टिव वेरिकोसील। अब दूसरी बात रही हाइड्रोसील। हाइड्रोसील ऐसा होता है कि अंडकोश में कुछ मार लग गया, कुछ इंजरी हो गई या कुछ शॉक लग गया गाड़ी पे बैठने में, टू व्हीलर पर, तो ऐसे लोगों में ऑटोमेटिक लीकिंग होता है, दो प्लाज्मा होता है, लिम्फेटिक फ्लूइड्स होते हैं, उसका लीकिंग होता है अंडकोश के अंदर और ऑटोमेटिक वहाँ पर अंडकोश का एक साइज़ बड़ा और एक साइज़ छोटा होने लगता है, एक साइज़ लटकने लगता है, एक साइज़ वहाँ पर सुकड़ जाता है। इस कंडीशन को हाइड्रोसिल कहते हैं, ठीक है। तो ये दो कारण में भी sperm count नीचे जाता है। अब इसके बाद और एक कारण ये है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है स्पर्मेटिक ब्लॉक। जी, जो स्पर्मेटिक कॉर्ड होता है, अक्सरियत अक्सरियत लोगों में स्पर्मेटिक ब्लॉक बनता है। ये किस लोगों में ज़्यादातर बनता है सुनिए, जो लोग ज़्यादा हस्तमैथुन करते हैं। होता यह है उनके अंदर कि वो हस्तमैथुन करते थे, करते करते एक फेज पे ऐसे आ जाते हैं कि अगर वो हस्तमैथुन ना भी करे तो उनके अंडकोश में दर्द होता है, और जैसे ही उन्होंने हस्तमैथुन कर लिया तो ऑटोमेटिक दर्द कम होता है। ऐसे पेशेंट में जो प्रॉब्लम है उसको स्पर्मेटिक कॉर्ड ब्लॉक कहते हैं। मतलब जो जिस नली से स्पर्म आता है, शुक्राणु आते हैं, उस नली के अंदर ब्लॉक बन जाता है, जिसके कारण जो तो वीर्य तो निकलता है लेकिन उसमें किसी भी तरह का शुक्राणु मौजूद नहीं रहता, ठीक है। ये है स्पर्मेटिक कॉर्ड ब्लॉक का। तो ये तीन इंपॉर्टेंट कारण है। इसके अलावा Sertoli cells problem, generation problem, chromosomal problems, ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स है। लेकिन ऐसे बंदे जिनके अंदर कुछ भी दिक्कत नहीं है लेकिन स्पर्म ही नहीं बनता, बायोप्सी की डॉक्टर कहते हैं बायोप्सी करने के बाद भी कि आपके अंदर स्पर्म अब कभी भी नहीं बन सकता, इसको बोलते हैं सर्टोली सेल्स जनरेशन डिफेक्ट, ठीक है। तो ये पहली सेल्स होती है जो शुक्राणु की होती है। अब ये तो मैं आपको कुछ मेडिकल नॉलेज बताया जो इसमें पॉजिटिव फैक्टर समझा जा सकता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि भाई चलो ठीक है, ये तो सब प्रॉब्लम थे, सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन ये है कि आपको इसमें एक कोर्स करना पड़ेगा मेडिसिन का। मेडिसिन का कोर्स हम आपके एड्रेस पे कुरियर से भेज देंगे। ये कोर्स में हमने ऐसी दवाई डाली है जिसके कारण ये ऊपर की जितने भी मैंने आपको अभी प्रॉब्लम शेयर किया आपके साथ, इन प्रॉब्लम की मेडिसिन इसमें हमने डाली है। चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो, वन मैन आर्मी जिसे हम कहेंगे कि एक ही उसका सॉल्यूशन, एक ही फॉर्मूला जो आपके sperm count को ज़ीरो से ऊपर लेकर जाएगा। क्योंकि मेरी बात सुन लीजिए, अगर आप नॉर्मली गूगल पर सर्च करके देखेंगे कि नॉर्मल टाइमिंग ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस मतलब शुक्राणु बनने का टाइम कितना है, तो मिनिमम 72 डेज बताता है, ठीक है। अब किसी शख्स में अगर zero sperm count हुआ होगा तो उसके कुछ कारण से तो हुआ होगा ना, ठीक है ना। तो पहले तो अपने को कारण को ट्रीट करना पड़ेगा जिसके कारण sperm count कम हुआ है, ठीक है। तो अब जब हम देखेंगे कि कोई शख्स अगर मेरे पास से मेडिसिन लेना शुरू कर दे तो उसको नियर अबाउट 90 से 120 डेज का कोर्स करना पड़ेगा, तब जाके उसके समझ में आएगा कि कितना रिजल्ट उसको मिला है। क्योंकि अगर दवाई लेने के तीन दिन के बाद भी अगर जनरेशन शुरू हुआ तो वो रिपोर्ट में माइक्रोस्कोप में हमको कब नजर आएगा, 90 से 80 डेज के बाद। इसलिए दोस्तों आपको ये एक बात बता दूं कि ये टाइम टेकिंग प्रोसेस है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि अगर आपको कोई बोल दे कि मैं एक महीने में करके देता हूं तो it's impossible.
क्यों? क्योंकि हम देख रहे हैं कि zero sperm count में एक भी शुक्राणु नहीं है और शुक्राणु बनने के लिए 72 डेज़ कम से कम नॉर्मल बंदे में लगते हैं और जिसके अंदर sperm count कम हुआ है वो तो एबनॉर्मल है, ठीक है। तो उसके अंदर तो 90 से 80, एट नाइन्टी से 100 या 120 डेज़ का वक्त लगेगा। तो सर दवाई कैसे मिलेगी? दवाई हम इंडिया से आउट ऑफ इंडिया में भी भेजते, आउट ऑफ इंडिया में जहाँ बोले वहाँ भेजते, कोई दिक्कत की बात नहीं। कोर्स का जो कीमत है वो चार हज़ार रुपये है, ठीक है, चार महीने की। दवाई लेने के लिए आपको जो मैं नंबर बार बार स्क्रॉल कर रहा हूँ, इस पर मेरा व्हाट्सएप भी है, इस पर मेरा कॉलिंग भी है, ये मेरा पर्सनल नंबर भी है। आप मुझे टाइम कोई भी नंबर किसी भी वक्त सुबह नौ से लेकर शाम तक कॉल कर सकते हैं। तो दवाई लेने के लिए आपको एक तो कॉल करना पड़ेगा या फिर आपको मुझे व्हाट्सएप करना पड़ेगा, रिपोर्ट व्हाट्सएप करना पड़ेगा अगर होगी आपके पास तो, या फिर आपका जो प्रॉब्लम है वो मुझे भेजना पड़ेगा। तो फिर उसके बाद दवाई लेने की प्रोसेस इस तरह है कि आपको पहले एड्रेस और एक हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा और तीन हज़ार रुपये जब दवाई आपको आपके एड्रेस पे मिलेगी पाँच से छः दिनों में, उसके बाद आपको देना पड़ेगी। तो दोस्तों ये द, ये इसकी प्रोसेस है दवाई को लेने के लिए। आप निश्चिंत हो जाइए, बेफिक्र हो जाइए। देखो आपको मुझे थोड़ा टाइम देना पड़ेगा कि आपके प्रॉब्लम को मैं दवाई दे सकूँ और उससे कुछ रिजल्ट मिल सके। हार्ड एंड फास्ट कोई चीज़ होती नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि हम खुद देख रहे हैं कि भाई हम कितने दवाखाने बदल दिए लेकिन कोई भी हमको रिजल्ट नहीं मिला, ठीक है ना। तो थोड़ा सा पेशेंसली, अगर आपको sperm count का प्रॉब्लम है या अंडकोश का प्रॉब्लम है या अंडकोश पे गांठी बनी है या और कोई सेक्सुअल सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम है, आप मुझे डायरेक्टली कॉल मैसेज कीजिए, मैं आपको दवाई कुरियर से आपके एड्रेस पे भेज दूंगा, इंडिया आउट ऑफ इंडिया, आप जहां बोले वहां। तो ठीक है, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।